Shang-Chi and the legend of the ten rings बहुत ही अमेजिंग मूवी है। इसका ज़बरदस्त एक्शन, कमाल की स्टोरी लाइन इस मूवी को एक परफेक्ट वॉच बनाती है। और इस वीडियो में मैं Shang-Chi and the legend of the ten rings movie की पूरी हिंदी एक्सप्लेनेशन करूंगा। मूवी के बिल्कुल स्टार्ट से लेकर एंड क्रेडिट सीन्स तक सब कुछ इस वीडियो में मैं आपको समझाने वाला हूँ। मूवी के एक्सप्लेनेशन से पहले बस इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो और साइड वाला बेल आइकन दबा देना ताकि आगे रिलीज होने वाली मार्वल मूवीज और वेब सीरीज की हिंदी एक्सप्लेनेशन वीडियो जब मैं अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो अब शुरू करते हैं मूवी की एक्सप्लेनेशन। मूवी स्टार्ट होती है हजारों सालों पहले के एक सीन से, जब यू वेन वू नाम का एक आदमी अपनी टेन रिंग्स की मदद से पूरी दुनिया को अपने कब्जे में करने लग जाता है। किसी को नहीं पता कि यू वेन वू को ये टेन रिंग्स आखिर कहाँ से मिली हैं, लेकिन इन टेन रिंग्स की ताकत के आगे कोई भी नहीं टिक पाया है। और हाँ, यू वेन वू ने अपनी आर्मी का नाम टेन रिंग्स रखा था। उसके बाद हजारों सालों तक यू वेन वू पूरी दुनिया पर राज करके अब सब कुछ हासिल कर चुका होता है। लेकिन फिर ईयर 1996 में उसे पता चलता है कि तालो नाम का एक अदृश्य गांव है, जहां लोग आज भी देवताओं के सिखाए हुए फाइटिंग स्टाइल्स या तौर तरीकों को प्रैक्टिस करते हैं। और यू वेनवू उस गांव में जाकर और ज्यादा पावरफुल होने का तरीका ढूंढना चाहता है और वो अपने कुछ लोगों के साथ उस गांव में घुसने भी जाता है। लेकिन गांव जाने के रास्ते में एक जादुई जंगल आता है, जिसकी वजह से कोई बाहर का आदमी उस गांव तक नहीं पहुंच पाता। यू वेनवू के लोग उस जंगल की वजह से मर जाते हैं एंड यू वेनवू उस गांव तक तो नहीं पहुंचता, पर उसे उस जंगल में एक लड़की मिलती है जो उसी गाँव की होती है। यू वेनवू उससे फाइट करता है और हार जाता है। ये लड़की पहली इंसान थी जिसने यू वेनवू की टेन रिंग्स की ताकत के बावजूद उसे हराया था। इस लड़की का नाम जियांग ली होता है। जियांग ली यू वेनवू को ट्रेन करती है और इन्हें एक दूसरे से प्यार हो जाता है। एंड फिर उनका एक बेटा होता है जिसका नाम है shang-chi, जो इस मूवी का मेन कैरेक्टर है। और shang-chi जब छोटा सा था तो उसकी माँ ने उसे सब बताया था कि किस तरह वो उसके पिता से मिली थी, और उसने ये भी बताया था कि shang-chi के पिता यू वेनवू के लिए उसने अपना गांव तक छोड़ दिया था और उसकी शक्तियां भी उसी गांव में रह गई थी। फिर shang-chi की माँ उसके गले में एक लॉकेट डालती है। फिर हमें प्रेजेंट टाइम दिखाया जाता है जिसमें shang-chi अपने रूम में उठकर कुछ पुशअप्स मारता है और फिर तैयार होकर जॉब पर जाता है और उसका काम है होटल में आ रहे अमीर लोगों की लग्जरी कार्स को पार्किंग में लगाना। और हाँ, ये shang-chi की बेस्ट फ्रेंड कैटी है और ये भी सेम जॉब ही करती है, लेकिन इसके ड्राइविंग स्किल्स बहुत अच्छे हैं। फिर shang-chi और कैटी अपनी एक फ्रेंड और उसके हस्बैंड के साथ कहीं रेस्टोरेंट में बैठे होते हैं और इस सीन में हमें पता चलता है कि shang-chi और कैटी एक दूसरे को पिछले दस सालों से जानते हैं। फिर वहां से निकलकर वो कहीं काराओके पार्टी करते हैं और फिर अगले दिन सुबह shang-chi कैटी के घर पर जाता है और वो हर रोज सुबह उसके घर पहुंच जाता है मुफ्त का ब्रेकफास्ट करने के लिए। फिर shang-chi और केटी एक बस में जा रहे होते हैं और वहां बस में टेन रिंग्स यानी शू वेनवू के लोग shang-chi के गले से वो लॉकेट लेने आए होते हैं जो उसकी माँ ने उसे बचपन में दिया था, लेकिन shang-chi वो लॉकेट देने से मना कर देता है और फिर टेन रिंग्स और shang-chi की आपस में फाइट होती है। और यहाँ हमें मूवी का एक और मेन विलन देखने को मिलता है, रेजर फिस्ट। और ये भी टेन रिंग्स का ही मेंबर है। केटी ने आज तक shang-chi को कभी फाइट करते हुए नहीं देखा था और वो हैरान होती है कि इतने खतरनाक लोग shang-chi के पीछे क्यों पड़े हुए हैं। shang-chi यहाँ तो जैसे तैसे उन लोगों से बच के निकल जाता है, लेकिन रेजर फीस्ट के हाथों shang-chi का लॉकेट लग जाता है। केटी shang-chi से बार बार सवाल करती है कि तू कहाँ जा रहा है, तू है कौन? shang-chi बोलता है मेरी बहन का सवाल है, मुझे उसे बचाने जाना ही होगा, मैं तुझे अपने बारे में बाद में बताऊंगा, लेकिन अभी मेरा मकाओ जाना बहुत इंपॉर्टेंट है। केटी कहती है मैं भी तेरे साथ मकाओ जाऊंगी और रास्ते में तू मुझे सब कुछ बताएगा।
रास्ते में केटी को सब कुछ बताता है और ये भी बताता है कि उसकी माँ के मरने के बाद उसके पिता ने उसे ट्रेनिंग दी थी और ट्रेनिंग देने के बाद उन्होंने उसे एक मिशन पर भेजा था, लेकिन उसने वो मिशन नहीं किया और वो घर से चौदह साल की उम्र में भाग आया। और हाँ, shang-chi की एक छोटी बहन भी है। केटी ये सब जानने के बाद कहती है कि तुम्हारी माँ के साथ बहुत बुरा हुआ। shang-chi मकाओ में अपनी बहन के पते पर पहुंच जाता है और उसे उस बिल्डिंग की लिफ्ट में एक आदमी एक पेपर पर साइन करवाता है। shang-chi बिना सोचे समझे साइन कर देता है। उसे लगता है कि शायद से इस बिल्डिंग में एंट्रेंस के लिए कुछ फॉर्मेलिटीज करनी पड़ती होंगी। लिफ्ट खोलते ही उसके सामने जॉन जॉन आ जाता है। जॉन जॉन shang-chi को बताता है कि उसकी बस वाली फाइट ऑनलाइन अपलोड कर दी है किसी ने और उस पर दो मिलियन व्यूज आ चुके हैं तीन दिन में। एंड एक्चुअली यहाँ पर इलीगल स्ट्रीट फाइट्स होती हैं और एक फाइट में हमें देखने को मिलता है कि वोंग abomination से लड़ रहा है और abomination वोंग से हार जाता है। जॉन जॉन shang-chi को कहता है कि तुम्हें भी फाइट करनी पड़ेगी। shang-chi फाइट करने से मना करता है। shang-chi कहता है यहाँ मैं अपनी बहन को ढूंढने आया हूँ। जॉन जॉन कहता है तुम्हें फाइट करनी ही होगी क्योंकि हमने लिफ्ट में तुमसे पहले ही कॉन्ट्रैक्ट साइन करवा लिया था फाइट का। फिर shang-chi को फाइट करनी पड़ती है और shang-chi के अगेंस्ट होती है उसी की बहन और उसकी बहन का नाम है शाइलिंग। शाइलिंग को फाइट करते हुए याद आता है कि उसके भाई ने उसे कहा था कि मैं मिशन पर तीन दिन के लिए जा रहा हूँ और तीन दिन बाद मैं वापस आ जाऊंगा, लेकिन शाइलिंग उसका रोज वेट करती रही। shang-chi कभी मुड़कर ही नहीं लौटा। shang-chi को समझ आ जाता है कि उसकी बहन उससे नाराज है और फिर शाइलिंग shang-chi को हरा देती है फाइट में। फाइट खत्म होने के बाद शाइलिंग केटी से मिलती है और shang-chi उसे बताता है कि हमारे पापा हमारे लॉकेट्स के पीछे पड़े हुए हैं और shang-chi ये भी कहता है कि उसे नहीं पता कि इन लॉकेट से क्या किया जा सकता है, लेकिन वो इतना जानता है कि कुछ बुरा ही होगा। फिर वहाँ टेन रिंग्स के लोग आ जाते हैं। शैलिंग वहां से भाग जाती है, लेकिन केटी और shang-chi वहां अकेले रह जाते हैं। shang-chi टेन रिंग्स से फाइट करता है और यहाँ हमें एक और खतरनाक कैरेक्टर देखने को मिलता है, डेथ डीलर, और ये भी टेन रिंग्स का ही मेंबर है। shang-chi से फाइट करता है और फिर बीच फाइट में केटी एक बार मरने वाली होती है, लेकिन तभी शाइलिंग वापस आकर उसे बचा लेती है। फिर shang-chi डेथ डीलर से लड़ता है और वो डेथ डीलर को मारने वाला होता है, तभी उसके पिता वहां आ जाते हैं और फिर वो shang-chi को अपने साथ घर चलने को कहते हैं। फिर शाइलिंग, केटी और shang-chi यू वेनवू के साथ टेन रिंग्स के अड्डे पर जाते हैं। वहां पर पहुंचकर शाइलिंग केटी को बताती है कि shang-chi के जाने के बाद वो भी सोलह साल की उम्र में घर से भाग गई थी। फिर उसके बाद वो बैठकर फैमिली डिनर करते हैं और फिर उनका पिता बताता है कि वो आखिर क्यों उनके लॉकेट के पीछे पड़ा हुआ था। वो shang-chi और शाइलिंग को कहता है कि तुम्हारी माँ मुझे पुकारती है, वो बता रही है मुझे कि तालो के गांव में, यानी उसी के गांव वालों ने उसे एक बड़े से दरवाजे के पीछे कैद करके रखा हुआ है। shang-chi अपने पिता को समझाता है कि माँ मर चुकी है, ये सिर्फ आपका वहम है। फिर यू वेनवू अपने दोनों बच्चों के लॉकेट्स के बीड्स को एक लकड़ी के बने हुए ड्रैगन की आंखों में लगा देता है और फिर वहां पर अचानक दीवारों से पानी निकलने लगता है और फिर उस पानी से तालो नाम के गांव में घुसने का रास्ता दिखता है। shang-chi कहता है अगर आपकी बात सच है तो आपको लगता है कि क्या हमें गांव वाले रोकेंगे नहीं कुछ ऐसा करने से? यू वेनवू कहता है मैं सभी गांव वालों को जला दूंगा लेकिन अपनी बीवी को वापस ला कर रहूंगा। shang-chi कहता है मैं आपको ऐसा नहीं करने दूंगा। यू वेनवू shang-chi, जायलिन और केटी को जेल में बंद करा देता है क्योंकि shang-chi उसकी बातों में हामी नहीं भर रहा था और वो उसे रोक रहा था। फिर अगले सीन में हमें दिखता है कि यू वेनवू को सच में अपनी बीवी की आवाज सुनाई देती है और वो उसे कहती है कि मुझे वहां से छुड़ा ले जाओ, मुझे इस कैद से आजाद कर दो। दूसरी तरफ shang-chi, जायलिन और केटी को जिस जेल में बंद किया होता है वहां पर एक और इंसान कैद होता है और उस इंसान के पास एक बड़ा सा बर्ड होता है जिसका सर नहीं होता। ये क्रिएचर एक्चुअली तालो नाम के विलेज से आया है। ये shang-chi की माँ के साथ ही आया था और उस आदमी ने इस क्रिएचर का नाम वॉरिस रखा हुआ था। वॉरिस उस आदमी को कहता है कि मैं shang-chi की माँ को जानता था और मैं shang-chi को वापस उस गांव में ले जा सकता हूँ। shang-chi कहता है हमें उस गांव में अपने पिता से पहले पहुंचना होगा। जायलिंग उसी रूम के नीचे से एक सुरंग का रास्ता बताती है। जायलिंग कहती है जब मैं सोलह साल की थी मैं इसी सुरंग से बाहर निकली थी। ये सुरंग हमें गराज तक ले जाएगी। फिर वो गराज में पहुंचकर कार में बैठते हैं, लेकिन जू वेनवू के लोग उन्हें पकड़ने आ जाते हैं। केटी कार ड्राइव कर रही होती है और वो वहां से जैसे तैसे एस्केप करके तालो विलेज की एंट्रेंस से पहले जो जादुई जंगल आता है उसके बाहर तक पहुंचते हैं। फिर वॉरिस उन्हें डायरेक्शंस बताता है और केटी उन्हीं डायरेक्शंस की गाइडेंस के अकॉर्डिंग जंगल में ड्राइव करते हुए एक वाटरफॉल के सामने जाकर पहुंचती है और फिर उस वाटरफॉल को क्रॉस करते ही तालो विलेज आ जाता है। तालो विलेज में एंटर होते ही उन्हें अजीब अजीब से क्रिएचर्स दिखते हैं, जैसे कि नाइन टेल्ड फॉक्स, अजीब से सींग वाले घोड़े और वॉरिस के जैसे बिना गर्दन वाले पंछी। फिर उनकी गाड़ी के सामने पूरा गांव इकट्ठा हो जाता है एंड फिर shang-chi और बाकी सब कार से उतरते हैं और वहां पर उन्हें गांव में यिंग नैन मिलती है, shang-chi की माँ की बहन। shang-chi यिंग नैन को बताता है कि उनके पास टाइम कम है, उसके पिता यहाँ पे कभी भी पहुंच सकते हैं। यिंग नैन shang-chi को बताती है कि हम काले द्वार के रखवाले हैं। shang-chi बताता है कि उसके पिता किसी ऐसे ही दरवाजे के बारे में बात कर रहे थे जिसके पीछे गांव वालों ने हमारी माँ को कैद करके रखा है। यिंग नैन बताती है कि इस दरवाजे के पीछे बुरी ताकतें बसती हैं, ऐसी बुरी ताकतें जो लोगों की आत्माओं को खा लेती हैं और जितनी ज्यादा आत्माएं वो खाएंगी उतनी ही ज्यादा वो ताकतवर बन जाएंगी। यिंग नैन बताती है कि वो काले द्वार के पीछे जो बुरी शक्तियां हैं वो तुम्हारे पिता को इसलिए बुला रही हैं क्योंकि उन्हें पता है कि टेन रिंग्स की मदद से वो इस काले द्वार से आजाद हो सकते हैं। यिंग नैन बताती है कि उन काली शक्तियों ने पहले हमारी दुनिया को खत्म किया और फिर वो तुम्हारी दुनिया की तरफ बढ़ रहे थे, लेकिन फिर हमने एक काला द्वार बनाया जिसमें हमने उन्हें कैद करके रखा हुआ है। फिर यिंग नैन उन्हें वहां के कुछ खास हथियार दिखाती है एंड वहां अचानक से एक गांव की बूढ़ी औरत आती है जो केटी को ढेर सारे एरोस पकड़ाती है और कहती है कि तुम मेरे साथ चलो। केटी उस बूढ़ी औरत के साथ चली जाती है। फिर यिंग नैन shang-chi और शाइलिंग को उनके लिए कुछ खास बनाई हुई यूनिफॉर्म दिखाती है। इसके अगले सीन में हमें दिखता है कि केटी बहुत अच्छा निशाना लगा लेती है एरोस से। शाइलिंग भी अपने पिता से लड़ने के लिए ट्रेनिंग कर रही है और यिंग नैन shang-chi को ट्रेनिंग दे रही होती है। ट्रेनिंग के दौरान वो इनडायरेक्टली shang-chi को ये समझा रही होती है कि तुम्हारी माँ ने तुम्हें जो सिखाया है वो याद रखो, क्योंकि उसकी माँ की फाइटिंग स्टाइल्स उसके पिता पर भी भारी पड़े थे। एंड फिर shang-chi को याद आता है जब वो छोटा सा था तो उसके पिता के कुछ दुश्मन घर आए थे और उसके पिता घर पर नहीं थे। shang-chi की माँ ने shang-chi और जाइलिंग को कहीं पर छुप जाने को कहा था और shang-chi के बाप के दुश्मनों ने shang-chi की माँ को मार दिया उसके सामने ही। फिर बाद में जब shang-chi के पिता घर आते हैं तब वो shang-chi को लेकर उसी दुश्मन के अड्डे पर जाते हैं और अपने उस दुश्मन के सभी आदमियों को मार देते हैं। फिर शाम के समय shang-chi केटी को बताता है कि उसने सब कुछ सच नहीं बताया है। shang-chi बताता है कि मेरे पिता ने मुझे चौदह साल की उम्र में उसी आदमी का कत्ल करने के लिए भेजा था जिसने मेरी माँ को मारा और मैंने उसे मार दिया था। केटी shang-chi को समझाती है कि उसके पिता ने उसे सात साल की उम्र से ट्रेनिंग दी है और चौदह साल की उम्र में उन्होंने तुम्हें एक मिशन पर भेजा था किसी का खून करने के लिए, इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है, तुम बच्चे थे। फिर अगले दिन सुबह shang-chi के पिता वहां पहुंचते हैं टेन रिंग्स को लेकर और फिर वहां फाइट शुरू होती है। सभी आपस में लड़ने लग पड़ते हैं और shang-chi के पिता उस दरवाजे की तरफ बढ़ रहे होते हैं। shang-chi अपने पिता के अगेंस्ट अकेले ही लड़ने लगता है, लेकिन shang-chi के पिता टेन रिंग्स की मदद से shang-chi को काफी जोर से मारकर एक तालाब में घेर देते हैं और फिर shang-chi के पिता यानी यू वेनवू उस बड़े से दरवाजे की तरफ जाते हैं और उसे जोर से अपनी टेन रिंग्स की मदद से तोड़ने लग पड़ते हैं और फिर उस दरवाजे के अंदर से बड़े से मॉन्स्टर्स बाहर आने लगते हैं जो गांव के लोगों की आत्माओं को उनके शरीर से निकालकर अपने मालिक को दे रहे होते हैं और उनका मालिक अभी भी उस दरवाजे के पीछे ही बंद होता है। ऐसे मॉन्स्टर्स को देखकर यू वेनवू के आदमी यानी टेन रिंग्स गाँव वालों के साथ मिलकर उन मॉन्स्टर्स को मारने लग पड़ते हैं, लेकिन वहां पर ढेर सारे वैसे मॉन्स्टर्स आ जाते हैं और shang-chi अभी भी उस तालाब के अंदर ही होता है। shang-chi को अचानक अपनी माँ की कही हुई बातें याद आती हैं और फिर अचानक तालाब से एक बहुत बड़ा ड्रैगन निकलता है और उस ड्रैगन की पीठ पर बैठा होता है shang-chi. वो ड्रैगन इतना बड़ा होता है कि बाकी सारे मॉन्स्टर्स उसके सामने छोटे से लग रहे होते हैं और वो ड्रैगन उन मॉन्स्टर्स को खाने लग पड़ता है और shang-chi अपने पिता को रोकने जाता है। इससे पहले वो उस दरवाजे को पूरा तोड़ दे। shang-chi अपने पिता से काफी देर फाइट करता है और एट लास्ट यू वेनवू अपनी टेन रिंग्स की मदद से भी shang-chi को हरा नहीं पाता। लेकिन अब बहुत देर हो चुकी थी क्योंकि अब उस दरवाजे के अंदर से इतना बड़ा मॉन्स्टर बाहर निकलता है जो ऑलमोस्ट उस ड्रैगन के बराबर का होता है। एंड वो मॉन्स्टर बाहर निकलते ही सबसे पहले shang-chi के बाप की आत्मा को खाता है। जब shang-chi के पिता मर रहे थे तब उन्होंने shang-chi को अपनी टेन रिंग्स दे दी थी। shang-chi ड्रैगन की पीठ पर बैठता है और उस मॉन्स्टर को हराने की कोशिश करता है, लेकिन वो मॉन्स्टर उस ड्रैगन की आत्मा को ही खाने वाला होता है और जैसे ही वो उस ड्रैगन की आत्मा को बाहर निकालने वाला था तभी केटी उस मॉन्स्टर की गर्दन पर अपने एरो से अटैक करती है और ड्रैगन बच जाता है। फिर उसके बाद shang-chi अपनी माँ की फाइटिंग टेक्निक्स को याद करते हुए उस बड़े से मॉन्स्टर से लड़ने लग पड़ता है और shang-chi अपने माँ के फाइटिंग स्टाइल और टेन रिंग्स की ताकत की मदद से उस बड़े से मॉन्स्टर को खत्म कर देता है और उस मॉन्स्टर के चीथड़े उड़ जाते हैं। गांव में काफी लोग मरे होते हैं और उनमें से एक shang-chi के पिता भी थे। और फिर इसके बाद हमें ये देखने को मिलता है कि shang-chi और केटी अपनी उसी दोस्त और उसके हस्बैंड के साथ बैठकर उन्हें वो कहानी सुना रहे होते हैं कि उन्होंने कैसे उस ड्रैगन की मदद से और टेन रिंग्स की मदद से उस बड़े से मॉन्स्टर को हराया था। लेकिन उनकी फ्रेंड उन पर बिल्कुल यकीन ही नहीं कर रही होती है। उसे लगता है कि ये बस मजाक कर रहे हैं। लेकिन तभी अचानक वहाँ रेस्टोरेंट में वोंग एक पोर्टल खोलकर उनके सामने आता है और shang-chi और केटी को अपने साथ चलने को कहता है और ये देखकर रेस्टोरेंट में बैठे सभी लोग हैरान हो जाते हैं। और इसके बाद हमें पोस्ट क्रेडिट सीन्स में ये देखने को मिलता है कि वोंग shang-chi और केटी को जहां लेकर गया है वहां पर ब्रूस बैनर और कैप्टन मार्वल होते हैं। ब्रूस बैनर का एक हाथ टूटा हुआ होता है, इसका मतलब shang-chi जो मूवी है वो एंड गेम के बाद हुई इवेंट्स हैं एंड वोंग इन्हें यहाँ पर इसलिए लेकर आया है क्योंकि shang-chi की टेन रिंग से कुछ मैसेज आ रहा है, इसी तरह के सिग्नल्स आ रहे हैं एंड कोई नहीं जानता वो किस तरह का मैसेज है। इसके बाद हमें एक और एंड क्रेडिट सीन देखने को मिलता है जिसमें हमें shang-chi की बहन शाइलिंग अपने पिता यू वेनवू के अड्डे पर दिखती है और वो अपने पिता के काम को टेक ओवर कर चुकी है, यानी यू वेनवू के बाद वो अब वहां की मालिक है। और फिर हमें एक स्क्रीन दिखाई जाती है जिस पर लिखा होता है the legend of ten rings will return. इसका मतलब हमें इस मूवी का सेकंड पार्ट भी देखने को मिलेगा। तो दोस्तों इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साइड वाला बेल आइकन दबाना मत भूलना ताकि आगे आने वाली जब मैं मार्वल की मूवीज की हिंदी एक्सप्लेनेशन वीडियो अपलोड करूं तो आपको उसकी पर्सनल नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद।
What is love? Baby, don't hurt me. Baby, don't hurt me no more.